करता हूं कामाइनी की व्याख्षा तो हम लोग देखेंगे जैसा कि हम सभी जानते हैं कामाइनी में कुल 15 सर्ग हैं इसमें पहला सर्ग जो है वह चिंता है और अंतिम सर्ग वह आनंद है यानि चिंता से प्रारम हुई कामाइनी का अंत जो है आनंद के रूब में होता है पहला सर्ग चिंता उसी के हम लोग यहां पर इस विदियों में ब्याख्षा देखेंगे इसकी प्रिष्ठ भूमी जो है वह इस प्रकार से है कि देवों के अत्यभिक विलास के कारण अत्यध प्रवा बैठे हुए थे वही आगे हम लोग देखते हैं कि क्या होता है हिम गिरी के उत्वूंग सिखर पर बैठ सिला की सिला की सिला पत्थर की सिल्चाओं में बैठे हुए एक पुरुष एक व्यक्ति जो है भीगे नैनों से यानि अस्रुपूरिक नैनों से इस प्रलय क प्रवा को देख रहा था विच्छे जल था ऊपर हिम था एक तरल था एक सघंड एक टत्व की प्रधानता को से जड़या चेतन नीचे जल था नीचे भी पानी था क्योंकि प्रलए आया हुए था और उपर हिम था तो पिःमालय पर बैठे हुए थे वर्प जमा हुए था यहां पर हमें प्रसाद के दर्सन प्रसाद का फिलोस्पी नजर आता है आत्मा परमात्मा की जड़ है वह भी परमात्मा की अभी व्यक्ति है और हम देखते हैं विश्थ्ट्रीज था हिम, अस्तब्ध उसी के थिर्दय समान नीर ता सी शिला चरहन से तकराता फिरता पौमान दूर दूर तक विश्थ्थ्ट्व था हिम उपर जहां तक नजर जाती ति चारों और भरभ भरता और वहां ऐसे ही समनाटा पसरा हुआ था ऐसी अस्तब्दता पसरी हुए थी वहां के वाता वरन्य ठीक वैसे ही अस्तब्दता पसरी हुए थी जैसे मनु के हरदय में अस्तब्दता थी नीरवता सी सिलाचरन से तकराता पौमान कार थे पवन नीरवता सी सिलाचरन से तकराता प्रवान और उन्हीं जो था वहां चारों जो था बड़े बड़े चप्टान थे पत्थर थे सिला भी सांथ थी और उन्हीं पथ्रों के चरणों में जो है पवन हावा जो है बार वाय टक्कर खारेची यानि हवाँ चल रहेची और उन पहाड़े की बड़े-बड़े चक्ताओं से टक्राकर सांथ हो जा रहेची कि तरुन तपस्वी सावा बैठा साधन करता सो शम्सान नीचे प्रले सिंधू लहरू का को ता था सा करुन अवसान प्रतीत हो जेसे किसी समसान में कोई तपस्वी बैठा हो किसी चीज की साधना कर रहा हो अपने किसी जेस 측ी प्रापती के लिए वैसा ही मनु जो थे वह बैठे हुए प्रतीत हो रहे थे यग तो पिक फिक Uनका नाम अभी तक नहीं गिया है होता था सकुरू lleharo का होता था सकुरू llehy और होता था तकरा थकर निष्ट हो जाती था रूंकर करुणापूल्स मापन धरले करुणापूलो कर था रहूम के असे तक उसी तपस्वी से लंबे थे, देवदारू दो चार खड़े, हुए हिंधवल, जैसे पत्थर बनकर ठिटुरे रहे अड़े, पहाड़ था, ही माले पहाड़, हम लोग देखते हैं कि देवदारू का जो ब्रिच्छ है, उचाईयों पर पाया जाता है, पहाड़ों पर पाया था, उसी के समान जो है, क्या थे, देवदारू के दो चार लंबे ब्रिच्छ खड़े थे, हुए हिंधवल, जैसे पत्थर बनकर ठिटुरे रहे अड़े, और वो देवदारू के जो ब्रिच्छ थे, वो अभी हिंधवल, यानी बर्फ के समान सफ्हेद हो गए थे, क्योंक प्रपीत होता था, आगे वर्नन क्या गया है, मनु का, और इसी से पता चलता है कि मनु जो है, एक भाव के प्रतीक है, मन के प्रतीक को हैं ही, लेकिन वो सरीरी भी थे, क्योंकि आवयो की द्रिग्ड मानव स्वेसिया, आवयो मने सरीर का अंग जो है, तो उनके सरीर के अंग की जो मान स्पेसिया थी, वो द्रिग्ड थी, कठोर थी, उर्जस्विथ्था विर्यपार, और उनके मुख पर था, क्या था, ब्रमचरे की आभा जो है, वह चमक रही थी, वह उर्जा प्रदान कर रही थी, अस्फित सिराएं, यानि कि चोड़ी, खुली हुई, उभरी हुई सिराएं थी, वेंस थे, और उनमें क्या होता था, स्वस्त रक्त का होता था, जिनमें संचार, और उन चोड़ी सिराओं में स्वस्त खून का संचार होता था, उसमें स्वस् कि पूज़ा में जिखते हैं तो माता जो है कहां राम के मुख में वदन में लिन मतला मुख में चली जाती है ना कि शरीर में। चींता काकर वदन हो रहा, चींता से अधीर हो रहा था। उस जो बहुत जो व्यक्ति था उसके मुख पर चींता की लकीरे साफ रूप से दिखलाई पर रही थी। लेकिन पौरुस जिसमें वो त्प्रोप यदप उधर उपेक्षामई यवन का भाता भीतर मधमेश रोट दूसरी और क्या है उसके हिद्दे में यवन का आल की जो है बहुत सारी भावनाओं का सोता भाता था जैसे युवक होता है तो बहुत सारे विचार आलोरित विलोरित होते रहते हैं वैसे ही इस युवक के मन में भी जा रहे लिकिन जिस स्थिति में वह था उसस्थिति में वह जो है इन पूमल्हावन जो द्यान देने की स्थिति में नहीं से कि महावज्ण महावट महावट मतलब अहाम हुआ वर्ट मिन्स ऐसं क्या जिसकि कि उसी लुवक की नौका जिस पर की वह आया था वह बंधी हुई थी सूखे में अब पढ़ी रही तो जब जल प्रलाय आया था तो पूरा उचाही तक जल था लेकिन जल धीर धीरे घट गया था और अब वह जो है कभी जल में जो नौका थी और वह एक बड़े विसाल बरगत क प्रवाची है लोग जानते हैं कई सारे प्रवाची होते हैं भूमी धरा धर्पी धरित्री अवनी मोदनी छिती वसुमती वसुधा वसंदरा उसी का आगे है खाль में आगे है निकल रही थी मरम वेदना कव नी उत्यों कि व्येंन का करने लगा और वह था है से करूनापुलन कहार था और नहीं प्रकृती थी और अजय के रही थी मनु अपनी व्यथा कहा रहा थे वा व्यक्ति अपनी व्यथा कहा रहा था और वह मुश्कूरा रही थे क्यों हम मुश्कूरा रही थे तो कि इस व्यथा का जिम्मेवार जो है मनु की स्थिति का जिम्मेवार वह स्वयन थे इस वीडियो में जना ही आगे की वीडियो में हम लोग चिंता की व्याख्या को जारी रखेंगे और चिंता की संपोन व्याख्या को करने का प्रयास करेंगे धन्यवाद